खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और एबिपी न्यूस को सब्सक्राइब कीज़ें और शपत ग्रेंड की इस बड़ी कवरेज के बीद जान लेते हैं 100 सेकंड में तमाम बड़ी खबरें शाम साथ बजे मोधी और उनके 50 मंत्री लेंगे शपत सुबह सुबह मोधी ने बापो और अटल जी को दीश रधान जली बॉल मेमोरियल में शहीदों को किया यार रधान मंत्री मोधी के दूसरे शपत ग्रेंड कारिकरव में देश विदेश के 8000 खास मेमान मौजूद रहेंगे इन में राश्टर द्यक्षों से लेकर फिल्मी सितारे और बिजनसमेन शामिल है बीजेपी के दिगर जेता संतोष गंगवार बनेगे प्रोटेम स्पीकर मोधी को दिलाएंगे शपत यूपी के बरेली से आठ बार सांसद रहे हैं गंगवार मोधी के शपत ग्रहन में बीजेपी ने बंगाल हिंसा में मारे गए कारेकरताओं के परिवारों के 54 लोगों को दिया नियोता ममता ने मोधी के शपत ग्रहन का नियोता ठुकराया बोली मोधी ने बंगाल में बीजेपी के 54 कारेकरताओं की हत्या का जूट फैलाया मोधी सरकार के मंत्रियों के नाम तैया, आमिष्या, खुद मंत्रियों को देंगे जानकारी फ्यूce-कौएल, नरंद्र तोमर, अर्जुने में इखवाल से की मुलाकाव अरुन जेटली सिब्रान मंत्री मोधी ने की मुलाकाट जेटली ने खराब सेहत के कारण मंत्री ना बनने की की अपील सुत्रों के मुताबिक मोधी ने उन्हें समझाने की कोशिश पशिम बंगाल में ममता बैनर जी को लगाता दूसरा जटका पार्टी के एक और विधायक बीजेपी में शामिल हुए ABP News के ऑपरेशन तुगलक रोड पर घिरी मधिपिडेश सरकार कमलनाच बोले मधिपिडेश में हो रहे है अच्छे कामों से ध्यान हटाने के लिए लगाया गया आरो E.D. के सामने लगाता दूसरे दिन पेशोंगे रॉबर्ट वाडरा वाडरा ने फेस्बुक पर लिखा आरोप गलत साबित होने ता के जन्सियों का सही योग करता रहूँगा PNB घोटाले के आरोपी भगोडे कारोबारी निरव मोधी की लंडन में प्यक्टरपन के मामले में पेशी आज जमानत लेने की तीस्टी कोशिश करेगा बारबंकी के बाद उत्तर पिदेश के सीथापूर में जहरीली शराब का कहर महमुदाबाद अलाके में तीन लोगों की मौत पांच लोगों की हालत विगडी गुरुगराम की सेक्टर 48 में नाईये की टीम का छापा एक करोड़ बीस लाकी नकली करिंसी बरामत दो लोग हिरा सकते भारतिय सेना को बड़ी कामियावी पाकिस्तान के लिए जासूसी कर रहे दो युवग की रफ्तार जम्मू के रतने चूप सेन स्टेशन के पास से पकड़े गए युवग उतर भारत में गर्मी का कहर राजिस्थान के चुरू में भायाना गर्मी दुनिया का छटा गर्म शेहर बना चुरू